हाय फ्रेंड्स, मैं Mahesh Solanki स्वागत करता हूं आपका हमारे यूट्यूब चैनल पे। आज हम लोग देखने वाले हैं that is leasing and hire purchase. Sir leasing and hire purchase exactly होता क्या है, तो कॉन्सेप्ट को समझने की कोशिश करते हैं। से फॉर एग्जांपल ये डिलीवरी पर्सन है, ठीक है, ये डिलीवरी पर्सन है, इसको बाइक चाहिए, ठीक है, डिलीवरी करने के लिए, उसका इसका काम करने के लिए बाइक चाहिए। अब ये बाइक अगर वो, इसके पास दो ऑप्शन है, या तो फिर ये बाइक को वो खरीद ले, या तो बाइक को क्या कर ले, खरीद ले, या तो फिर इसको रेंट पे ले ले, या तो फिर किस पे ले ले, इसको रेंट पे। तो एग्जाम्पल के साथ समझते हैं सर कि से फॉर एग्जाम्पल अगर ये वो लोन पे ले-, लेने जाता है ये बाइक, है ना, लोन पे लेने जाता है तो 1,20,000 की ये बाइक उसको मिलेगी, ओके। और ये बाइक का लाइफ है, मतलब बाइक और चलेगा, एक्टिवा बोलो, बाइक बोलो, जो भी बोलो, ये बाइक चलेगा से फॉर एग्जांपल 5 इयर्स तक। कितनी ईयर्स तक? 5 इयर्स तक, ओके। अगर ये रेंट पे लेने जाता है तो रेंट पे इसको 5 इयर्स का रेंट लग रहा है, से फॉर एग्जांपल इंक्लूसिव 5 इयर्स का रेंट लग रहा है इसको 1,10,000, 5 साल का, ठीक है। तो अभी यहाँ हम लोग को क्या करना होगा सर, अपने को ऐसे दो ऑप्शन दिए जाएंगे, दो ऑप्शन दिए जाएंगे, क्या ये बाइक खरीदनी चाहिए, ये क्या ये बाइक हम लोग को क्या करना चाहिए सर, रेंट पे लेना चाहिए। तो बस इसमें हम लोग क्या करेंगे सर, हम लोग को दो टाइप से क्वेश्चन को सॉल्व करना होगा। एक, अगर ये बाइक मेरी खुद की हो गई तो क्या, मतलब मैंने खरीद लिया तो कौन सा बेस्ट ऑप्शन है, अगर मैं इसको खरीदता नहीं हूँ, इसको मैं एज अ रेंट पे लेता हूँ तो मुझे कितना खर्चा आएगा। तो यहाँ अगर हम लोग देखा जाए तो देखो ना, 1,20,000 मुझे खरीदने का लग रहा है, और अगर मैं इसको रेंट पे लेता हूँ तो रेंट को 5 साल के लिए रेंट मुझे कितना पे करना पड़ेगा, 1,10,000। तो सर यहाँ बेनिफिट कितने का हो रहा है, 10,000 का, ओके। तो ये 10,000 का बेनिफिट हो रहा है। तो हम लोग को ये कंक्लूजन देना है कि ये हम लोग को बाइक purchase करनी चाहिए या फिर रेंट पे लेना चाहिए। तो आंसर is rent पे लेना चाहिए। क्यों? Because sir यहाँ कितने का बेनिफिट हो रहा है अपने को, 10,000 का। तो सर अभी हम लोग यहाँ देखेंगे सर कैलकुलेशन किस तरीके से होने वाला है, क्योंकि Leasing And Hire Purchase का कैलकुलेशन बहुत ज़्यादा बड़ा बड़ा होता है और सर डिफिकल्ट भी होता है, किस तरीके से एग्जाम में क्वेश्चन आएगा। बट कॉन्सेप्ट अपने को एक ही याद रखना है कि सर अपने को यहाँ दो ऑप्शन दिया जाएगा, एक तो या तो फिर वो रेंट पे लेना है या तो फिर उसको purchase करना है, और इसका कैलकुलेशन करेंगे और कैलकुलेशन में जो भी लेस अमाउंट आएगा वो हम लोग सजेस्ट कर देंगे, ठीक है। तो चलो क्वेश्चन पे आते हैं। तो क्वेश्चन हमारे पास ये रहा। से फॉर एग्जांपल हम, मैंने आईनापुरी की टेक्स्ट बुक ली है, मनन प्रकाशन। तो मनन प्रकाशन में इलस्ट्रेशन नंबर 1 है। चलिए शुरू करते हैं इलस्ट्रेशन नंबर 1 से। <clears throat> क्या बोला है, XYZ Limited is a business manufacturing steel. The firm is planning to diversify and add a new product line. The firm either can buy required machine or get on lease. मतलब क्या बोला है कि इनको एक मशीनरी की ज़रूरत है, या तो फिर ये मशीनरी बाई कर सकते हैं या तो फिर उसको लीज पे ले सकते हैं, ठीक है, मतलब रेंट पे ले सकते हैं। The machine can be purchase 15 lakh rupees. Machine अगर purchase करेंगे तो अपने को कितना लगेगा sir, 15 lakh rupees and expected useful life of 5 years. मतलब कितने साल तक चलने वाला है ये, 5 साल तक अगर मैं असेट्स को purchase करूँगा तो इसकी लाइफ है 5 ईयर्स। और आफ्टर 5 ईयर्स अगर मैं इसको भंगार में भी भेज दूँ तो मुझे 1 लाख रुपया मिलेगा। मतलब सेल्वेज वैल्यू कितना है सर, 1 लाख। मतलब आफ्टर 5 ईयर्स ये 15,000 का जो भी मशीनरी है इसको अगर मैं बेच देता हूँ तो मुझे 1 लाख 5 साल के बाद तो मिलना ही है, ठीक है। अच्छा, तो ये 5 साल के बाद उसको 1 लाख रुपया मिल जाएगा अगर ये असेट्स क्या करता है सर, purchase करता है। तो ये तो हो गया purchase का ऑप्शन, ठीक है। The purchase can be finance by 20% loan repayable in 5 equal instalment. याद रखना सर क्या बोल रहे हैं, पाँच पंद्रह लाख जो है ना, पंद्रह लाख, ये 15 लाख हम लोग को एक साथ नहीं पे करना है, ये हम लोग बैंक से फाइनेंस करवा सकते हैं। और बैंक से जब फाइनेंस कराओगे तो बैंक इस पे इंटरेस्ट रेट कितना चार्ज करने वाली है, 20% इंटरेस्ट रेट चार्ज करेगी। और ये जो भी 15 लाख है ये अपने को 5 इक्वल इंस्टॉलमेंट में पे करना है। और यहाँ इंस्टॉलमेंट में बोला है इंक्लूसिव ऑफ इंटरेस्ट, मतलब इंटरेस्ट भी इंक्लूसिव होगा। ओके, अभी क्या बोला है, at the end of each year, ठीक है। तो ये तो हो गया अगर हम लोग को असेट्स purchase करना है तो बैंक से हम लोग फाइनेंस करवा सकते हैं। दूसरा ऑप्शन क्या बोला है, alternatively the machine can be take 1 year and lease rental is 4,50,000। मतलब क्या लिखा है कि मशीन हम लोग क्या कर सकते हैं सर, हम लोग रेंट पे ले सकते हैं और इसका 1 ईयर का रेंट कितना है, 4,50,000। Advise the company option should be choose for the exercise, you may assume the following, ठीक है। अब ये अपने को यहाँ क्या दिया है सर, यहाँ अपने को दो ऑप्शन दिया है, या तो फिर ये purchase कर ले या तो फिर इसको क्या कर दे सर, रेंट पे ले ले। और रेंट कितना है sir, 4,50,000 for 5 years. Okay, the machine will be constituted of separate block of assets for the depreciation purpose. और डेप्रिसिएशन क्या बोला है, तो depreciation should be calculated on written down value method. और कितना परसेंट सर, 20%। ओके, अगर मशीन में अगर purchase कर लेता हूँ तो इस पे मुझे डेप्रिसिएशन लगेगा और डेप्रिसिएशन कितना परसेंट लगेगा sir, 20% on written down value method. Okay, आगे क्या बोला है, the tax rate, tax rate कितना परसेंट है सर, 35%। ओके, और कॉस्ट ऑफ कैपिटल कितना है, 20%। Okay, lease, lease rent to be paid at the end of the year. Okay, and maintenance Expense estimated thirty thousand per year are to be borne by lessee. Okay sir, maintenance expense क्या है? अगर मैं लीज पे लेता हूँ तो मुझे थर्टी थाउजेंड लगने वाला है। अगर ये असेट्स मैं purchase भी कर लूँगा तो भी मुझे थर्टी थाउजेंड लगने वाला है। मतलब सर कुछ भी करे, चाहे ऑप्शन वन चूज करे या ऑप्शन टू चूज करे, थर्टी थाउजेंड का तो कॉस्ट मुझे लगने ही वाला है। तो सर इसको क्या कर देंगे सर, इसको इग्नोर कर देंगे, गोज टू बाय ऑयल, तेल लेने गया बेटा, ठीक है, इसका कोई यूज एज सच ये वाले क्वेश्चन में नहीं है, ठीक है। अब यहाँ देखो सर, सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, तो सबसे पहले सबसे पहले ऑप्शन नंबर वन देखते हैं सर। ऑप्शन नंबर वन क्या है, तो ऑप्शन नंबर वन क्या है, तो सर ऑप्शन नंबर वन में हम लोग क्या करेंगे सर, Leasing ऑप्शन देखेंगे, है ना। Leasing ऑप्शन में सर किस तरीके से करेंगे, तो वन टू फाइव ईयर्स तक सर लीज रेंट कितना है, फोर लाख फिफ्टी थाउजेंड, ठीक है। अभी ये फोर लाख फिफ्टी थाउजेंड हम लोग को लीज रेंट पे करना है। अभी सर ये what do you mean by tax benefit, ये बहुत कंफ्यूज करता है सर। टैक्स बेनिफिट है क्या एग्जैक्टली? सर टैक्स बेनिफिट क्या होता है कि समझो अभी आप लीज रेंट पे कर रहे हो, मतलब ये आपका एक्सपेंस हुआ फोर लाख फिफ्टी थाउजेंड आपका एक्सपेंस हुआ। अब ये फोर लाख फिफ्टी थाउजेंड अगर आपका एक्सपेंस हुआ है तो अगर समझो हम लोग लीज पे नहीं लेते तो कहना से वो फोर लाख फिफ्टी से मेरा इनकम बढ़ता, और ये इनकम बढ़ता तो बट ऑब्वियस उस पर हम लोग को तो गवर्नमेंट को तो टैक्स देना ही पड़ता। तो यही है, अगर मैं फोर लाख फिफ्टी थाउजेंड अगर मैं as a lease rent पे करता हूँ, इसका मतलब क्या है सर, मुझे थर्टी फाइव परसेंट का टैक्स बेनिफिट मिल गया, ठीक है। तो ये जो one lakh fifty seven thousand five hundred जो पहले मैं गवर्नमेंट को पे करने वाला था, अभी एज अ लीज रेंट पे करूंगा, तो मेरा नेट कैश आउटफ्लो कितना जाएगा, तो four lakh fifty thousand minus ये जो टैक्स बेनिफिट है वो टैक्स बेनिफिट हम लोग इसमें से लेस कर देंगे थर्टी फाइव परसेंट, और मेरा नेट कैश आउटफ्लो कितना जा रहा है, two lakh ninety two thousand five hundred. अभी इसको क्या करेंगे सर, पीवी फैक्टर से मल्टीप्लाई कर देंगे, ट्वेंटी परसेंट पीवी फैक्टर है सर। निकालने का कैसे है, तो यहाँ देखो one divided by one point twenty equal to equal to equal to equal to equal to कितना सर है, one two three four five years के लिए, तो फाइव ईयर्स इक्वल टू फिर क्या दबाने का बेटा, जी टी। तो यहाँ कितना आता है सर, टू पॉइंट एटी नाइन। याद रखना सर सॉल्यूशन में ना टू पॉइंट एट नाइन लिया है उन्होंने, ठीक है। तो सॉल्यूशन का आंसर थोड़ा सा चेंज हो सकता है बिकॉज उन्होंने यहाँ पीवी फैक्टर का टोटल लिया है टू पॉइंट नाइन एट, ओके। तो टू पॉइंट नाइन एट लिया है, इसलिए इन लोग का सॉल्यूशन थोड़ा बहुत चेंज होगा। यहाँ हम लोग अगर टोटल करते हैं सर तो टू पॉइंट नाइन्टी नाइन हो रहा है, ओके। सो टू पॉइंट नाइन्टी नाइन। अभी क्या करेंगे सर, नेट कैश आउटफ्लो से मल्टीप्लाई करेंगे पीवी फैक्टर, तो अपने को मिलेगा present value of cash outflow. तो अगर सर मैं पाँच साल तक लीज पे लेता हूँ और सर four lakh fifty thousand yearly अगर मैं पे करता हूँ तो उसका आज का वैल्यू कितना होता है सर? तो आज का वैल्यू इसका होता है eight lakh seventy four thousand five hundred and seventy five. तो present value of cash outflow in leasing option is eight lakh seventy four thousand five hundred and seventy five. अगर मैं ये लीज पे लेता हूँ तो मुझे eight lakh seventy four thousand five seventy five rupees लगेगा। तो ये तो हो गया लीज का ऑप्शन, ठीक है, मैंने रेंट पे ले लिया। अभी देखिए कि अगर समझो ये असेट्स मैं बाई करता हूँ और लोन लेता हूँ फाइव ईयर्स का, तो मुझे कितना प्राइस लगेगा, है ना। तो यहाँ देखो सर कैसे करेंगे, सबसे पहले तो हम लोग वो इंस्टॉलमेंट फाइंड आउट करना है अपने को, एनुअल इंस्टॉलमेंट, ठीक है। तो यहाँ भी सर डिस्काउंटिंग फैक्टर कितना परसेंट लगेगा, ट्वेंटी परसेंट, है ना। तो ट्वेंटी परसेंट। तो सबसे पहले क्या करेंगे sir, annual instalment find out करेंगे। एनुअल इंस्टॉलमेंट कैसे फाइंड आउट करेंगे, तो एनुअल इंस्टॉलमेंट हमारा प्राइस कितना है सर, फिफ्टीन लैक्स, है ना। फिफ्टीन लैक्स मशीनरी का प्राइस है, डिवाइडेड बाय सर टोटल 2.99। ये जो पीवी फैक्टर हम लोग ने टोटल निकाला था ना, ये two point ninety nine, two point ninety nine से हम लोग क्या कर देंगे सर, इसको डिवाइड कर देंगे, तो अपने को मिलेगा सर यहाँ एनुअल इंस्टॉलमेंट। ओके, तो सर एनुअली हम लोग को इंस्टॉलमेंट कितना पे करना पड़ेगा, five lakh one thousand six hundred and seventy two. अभी देखो सर ये कैसे होगा लोन स्टेटमेंट हमारा, तो statement of interest and instalment ये हम लोग फाइंड आउट करने वाले हैं। तो किस तरीके से होने वाला है सर, तो यहाँ देखो ईयर लिखेंगे, first second third fourth and fifth, पाँच साल का इंफॉर्मेशन, ठीक है। सबसे पहले तो सर ये इंस्टॉलमेंट है, सबसे पहले तो इसको इंस्टॉलमेंट को लिख दो क्योंकि इंस्टॉलमेंट फिक्स रहने वाला है। तो five lakh one thousand, five lakh one thousand six hundred, five lakh one thousand six hundred, five lakh one thousand six hundred seventy two, ये पूरा लिख दिया। ओके, ये लिखने के बाद ध्यान से सुनना सर, ये लिखने के बाद हम लोग लिखेंगे सर हमारा ओपनिंग बैलेंस, हमारा जो लोन लिया है वो कितने का है सर, फिफ्टीन लैक्स का। ओके, ये फिफ्टीन लैक्स का लोन लिया है, फिफ्टीन लैक्स पे हम लोग क्या करेंगे सर, सबसे पहले तो thirty percent, sorry twenty percent calculate करेंगे, ठीक है। तो ट्वेंटी परसेंट कैलकुलेट करो सर, फिफ्टीन लैक्स पे इंटरेस्ट हम लोग को कैलकुलेट करना है एट द रेट ऑफ कितना percent sir, twenty percent, twenty percent calculate करो। तो फिफ्टीन लैक्स पे जब आप कैलकुलेट करोगे ट्वेंटी परसेंट, ठीक है, तो फिफ्टीन लैक्स पे ट्वेंटी परसेंट कैलकुलेट करोगे तो आपको आएगा three lakh. Is that clear sir? ये थ्री लाख आ गया। अभी देखो इंस्टॉलमेंट कैसे मिलता है sir, instalment is a combination of principal amount plus interest, है ना। तो सर इसमें से अपने को इंटरेस्ट का पोर्शन मिल गया, तो कहना इसे five lakh one thousand six hundred and seventy two minus three lakh करोगे तो आपको ये प्रिंसिपल वाला अमाउंट आएगा, ठीक है। तो ये प्रिंसिपल वाला अमाउंट आ गया सर, प्रिंसिपल वाला अमाउंट कितना है, सो Two lakh one thousand six hundred and seventy two. अभी क्या होगा सर, ओपनिंग बैलेंस मेरा कितना था, फिफ्टीन लाख, माइनस में क्या करूंगा सर, प्रिंसिपल, तब जाके अपने को मिलता है क्लोजिंग। क्या मिलेगा, क्लोजिंग। तो देखो सर क्लोजिंग बैलेंस कैसे मिला, तो fifteen lakh minus two lakh, fifteen lakhs minus two lakh one thousand six hundred and seventy two, तो अपने को बैलेंस मिला that is twelve lakh ninety eight thousand three hundred and twenty eight. तो ये जो फर्स्ट ईयर का क्लोजिंग है वो सेकेंड ईयर का मेरा क्या हो जाएगा सर, ओपनिंग। तो सेकेंड ईयर का ओपनिंग कितना हो गया sir, two lakh twelve lakh ninety eight thousand three hundred and twenty eight. Okay, अभी क्या करेंगे सर, जब सेकेंड ईयर में इंटरेस्ट का कैलकुलेशन करेंगे तो सेकेंड ईयर में इंटरेस्ट का कैलकुलेशन किस पे होगा, ये twelve lakh ninety eight thousand three hundred and twenty eight पे निकालेंगे, ट्वेंटी परसेंट तो आएगा two lakh fifty nine thousand six hundred and sixty six. Okay, तो ये जो इंस्टॉलमेंट है five lakh one thousand six hundred and seventy two, इसमें से माइनस करेंगे इंटरेस्ट तो अपने को मिलेगा ये प्रिंसिपल अमाउंट। ओके, फिर again twelve lakh minus two lakh forty two, sorry twelve lakh ninety eight thousand three hundred and twenty eight minus two lakh forty two thousand six, ये माइनस करेंगे तो अपने को अमाउंट आएगा that is ten lakh fifty six thousand three hundred and twenty, three hundred and twenty two. Okay, अब जब मैं थर्ड ईयर में इंटरेस्ट कैलकुलेट करूंगा तो थर्ड ईयर पे किस पे करना है सर, ये जो टेन लाख है ना इस पे, तो टेन लाख पे ट्वेंटी परसेंट करेंगे तो two lakh eleven thousand two hundred and sixty four. Okay, अभी ये हो गया इंटरेस्ट का पोर्शन। तो इंस्टॉलमेंट में से क्या करेंगे सर, ये जो इंस्टॉलमेंट है ये इंस्टॉलमेंट में से इंटरेस्ट क्या करेंगे सर, माइनस करेंगे तो अपने को प्रिंसिपल अमाउंट मिलेगा that is two lakh ninety thousand four hundred and eight. Okay, okay, उसमें से अभी क्या करेंगे सर, ये जो प्रिंसिपल अमाउंट है टेन लाख में से माइनस करो, तो प्रिंसिपल अमाउंट टेन लाख में से माइनस करेंगे तो अपने को अमाउंट कितना आएगा, तो अपने को अमाउंट आएगा seven lakh sixty five thousand nine hundred and fourteen. Okay, अभी जब फोर्थ ईयर में इंटरेस्ट कैलकुलेट करेंगे तो seven lakh sixty five thousand nine hundred and fourteen पे कैलकुलेट होगा, that is one lakh fifty three thousand one hundred and eighty three. Okay, इस पे हम लोग क्या करेंगे सर, फोर्थ ईयर में five lakh one thousand minus ये इंटरेस्ट का पोर्शन, तो अपने को मिलेगा principal that is three lakh forty eight thousand four hundred and eighty nine. और फिर फिफ्थ ईयर में कैसे करेंगे, तो sir seven lakh sixty five thousand nine hundred and fourteen minus three lakh forty eight thousand four hundred and eighty nine, तो अपने को बैलेंस मिलेगा that is four lakh seventeen thousand four hundred and twenty five. अभी क्या होगा सर, लास्ट ईयर में क्या करने का, फिफ्थ ईयर में ये जो हमारा ओपनिंग बैलेंस है यही हमारा प्रिंसिपल अमाउंट हो जाएगा, और प्रिंसिपल अमाउंट को फिर माइनस करने का ये इंस्टॉलमेंट से, तो अपने को बैलेंसिंग फिगर जो होगा वो हमारा इंटरेस्ट मिल जाएगा। याद रखना ये फोर्थ ईयर में हम लोग को इसी तरीके से करना है। तो सर यहां से अपने को क्या पता चला, तो यहां से अपने को ये पता चला है कि हमारा इंस्टॉलमेंट कितना जा रहा है और प्लस हमारा प्रिंसिपल अमाउंट कितना जा रहा है, ठीक है। तो instalment, principal amount and interest, ठीक है। तो यहाँ से अपने को ये मिल गया। अभी यहाँ बताओ सर, अगर मैं असेट्स purchase कर लेता हूँ, ठीक है, तो purchase, असेट्स purchase करूँगा तो मेरा टोटल कैश आउटफ्लो कितना जाएगा। तो टोटल कैश आउटफ्लो, तो इसका स्टेटमेंट किस तरीके से होगा, तो present value of cash outflow सबसे पहले आएगा सर ईयर, ओके, सो सबसे पहले आएगा ईयर, फिर आएगा इंस्टॉलमेंट, ठीक है। इंस्टॉलमेंट जो है मेरा कैश आउटफ्लो है, बट सर इसमें अपने को एक टैक्स बेनिफिट मिलेगा। सर टैक्स बेनिफिट कौन सी दो चीज़ का मिलने वाला है, एक तो वो जो असेट्स मैंने purchase किए हैं वो लोन पे purchase किए, मतलब मुझे इंटरेस्ट मैंने जो पे किया है वो, क्योंकि प्रॉफिट एंड लॉस के डेबिट साइड पे दिखाऊँगा तो मेरा उतना इनकम क्या हो जाएगा सर, कम, तो इस पे मुझे बेनिफिट कितना मिलने वाला है, टैक्स बेनिफिट 35%। ओके, नेक्स्ट ये जो असेट्स अगर मैं ओन कर देता हूँ तो इस पे मुझे डेप्रीसिएशन क्लेम करने को मिलेगा, तो डेप्रीसिएशन पे बेनिफिट मुझे कितना परसेंट मिल जाएगा, 35% टैक्स स्लैब के हिसाब, टैक्स, अ, रेट के हिसाब से। ओके, तो यहाँ देखो सर 5 लाख तो मेरा आउटफ्लो है और मुझे टैक्स बेनिफिट कितना मिला, तो सर डेप्रीसिएशन कैसे कैलकुलेट करोगे, तो डेप्रीसिएशन का उन्होंने मेथड दिया है। तो यहाँ देखो सर डेप्रीसिएशन किस तरीके से कैलकुलेट होगा ऑन डब्ल्यू डी वी मेथड, ठीक है। तो 5 लाख पे पहले कितना परसेंट, 20%, तो सॉरी 15 लैक्स पे 20%, तो कितना हो गया 3 लाख, तो 15 माइनस 3 तो कितना हो गया सर 12 लाख। अब ये जो 12 लाख है ये होता है हमारा डब्ल्यू डी वी। ओके, फिर नेक्स्ट ईयर में जब डेप्रीसिएशन कैलकुलेट होगा तो किस पे होगा सर, 12 लाख पे, तो 12 लाख पे 20% 2 लाख 40, फिर बचा 9,60,000, 9,60,000 पे 20% 1,92,000, फिर माइनस करेंगे तो थर्ड फोर्थ ईयर में हमारे पास बैलेंस बचेगा 7,68,000, उस पर हम लोग निकालेंगे 20% तो डेप्रीसिएशन आएगा 1,53,600। फिर फिफ्थ ईयर में डब्ल्यू डी वी बैलेंस कितना होगा 6,14,400, फिर उस पर फिफ्थ ईयर पे डेप्रीसिएशन आएगा 20% 1,22,880। ओके, तो ये हो गया हमारा डेप्रीसिएशन, ईयरली डेप्रीसिएशन। तो अभी निकालना किस तरीके से है सर, तो यहाँ देखो सर जो हम लोग ने इंटरेस्ट यहाँ कैलकुलेट किया है, ये वाला जो इंटरेस्ट है इस पे माइनस कितना करना है सर, 35% हमारा टैक्स बेनिफिट, तो माइनस 35% करेंगे तो हम लोग को ये वाला अमाउंट आ जाएगा। एग्जाम्पल के साथ फर्स्ट ईयर का एक्सप्लेन करता हूँ, नेक्स्ट ईयर आप लोग देख लेना। जैसे कि 3 लाख है, 3 लाख माइनस 35% करोगे तो you will get 1,05,000। उसी तरीके से नेक्स्ट Two lakh fifty nine thousand six hundred and sixty six minus thirty five percent करोगे, ठीक है, तो अपने को ये बेनिफिट, मतलब into thirty five percent, sorry, into thirty five percent minus नहीं करना है, it's my mistake, into thirty five percent, into thirty five percent. तो जो भी थर्टी फाइव परसेंट करेंगे ये हमारा टैक्स बेनिफिट है, ठीक है। तो इस तरीके से हम लोग इंटरेस्ट का कैलकुलेशन करेंगे और उसी तरीके से सेम ये जो डेप्रीसिएशन हुआ है, इस ये जो डेप्रीसिएशन है ईयरली, इस पे भी मुझे कितने का बेनिफिट मिलने वाला है, थर्टी परसेंट का बेनिफिट मिलने वाला है। ओके, तो थर्टी परसेंट का बेनिफिट करेंगे, थर्टी फाइव परसेंट का बेनिफिट मिलने वाला है, तो इंटू थर्टी फाइव परसेंट करेंगे तो मुझे डेप्रीसिएशन का टैक्स बेनिफिट मिल जाएगा। अच्छा, ये तो मेरा टैक्स बेनिफिट है सर, मैंने इंस्टॉलमेंट पे कितना किया था, तो one five lakh one thousand six hundred and nine seventy four minus क्या करेंगे सर, तो ये जो भी हमारा बेनिफिट है दोनों, वो दोनों भी हम लोग क्या कर देंगे, माइनस कर देंगे, तो हमारा नेट कैश आउटफ्लो कितना है। सो नेट कैश आउटफ्लो कैसे निकलेगा, तो one, okay, two plus three, ये दोनों को प्लस करेंगे और वन में से क्या कर देंगे सर, माइनस कर देंगे। तो यहाँ हमारा नेट कैश आउटफ्लो किस तरीके से आएगा, तो five lakh one thousand six hundred and seventy four minus one lakh five thousand minus one lakh five thousand, तो बैलेंस कितना बचा, two lakh ninety one thousand six hundred and seventy four. उसी तरीके से सेकेंड ईयर में क्या करेंगे सर, तो five lakh one thousand six hundred and seventy four minus ninety thousand eight hundred and eighty three और एटी फोर थाउजेंड, ये दोनों को लेस करेंगे तो अपना नेट कैश आउटफ्लो होगा। उसी तरीके से second year, third year, fourth year and fifth year, ठीक है। इसको क्या करेंगे सर, पीवी फैक्टर से मल्टीप्लाई कर देंगे, तो ये जो भी हमारा पीवी फैक्टर है उससे हम लोग क्या कर देंगे सर, उसको मल्टीप्लाई, और जब मल्टीप्लाई करेंगे तब अपने को मिलेगा present value of cash outflow. तो अगर ये असेट्स में क्या करता हूँ सर, purchase करता हूँ, तो मुझे टोटल प्रेजेंट वैल्यू कितना लग रहा है sir, ten lakh rupees, ten lakh forty thousand two hundred and ninety eight. But sir salvage भी तो है, फिफ्थ ईयर के बाद मुझे एक लाख रुपया मिलेगा, तो उसका आज का वैल्यू कितना है सर, तो पीवी फैक्टर से मैं क्या कर दूंगा, मल्टीप्लाई कर दूंगा, तो फोर्टी थाउजेंड, एक लाख जो मुझे पाँच साल के बाद मिलने वाला है उसका आज का वैल्यू कितना हो गया सर, फोर्टी थाउजेंड। तो फोर्टी थाउजेंड मैंने क्या कर दिया, लेस कर दिया, तो मुझे टोटल वैल्यू कितना लग रहा है sir, ten lakh rupees, ten lakh one hundred and ninety eight rupees. तो अगर मैं समझो ये लीज पे लेता हूँ, सॉरी ये मैं purchase करता हूँ, ओके, तो अगर मैं purchase करता हूँ मशीनरी तो मुझे खर्चा कितना हो रहा है सर, अगर मैं purchase करूँगा तो मुझे दस लाख का खर्चा हो रहा है। बट अगर यही चीज़ अगर मैं रेंट पे लूँगा, ठीक है, तो रेंट पे लूँगा तो मुझे सर कितना लग रहा है sir, eight lakh Seventy four thousand five hundred and seventy five. ठीक है, तो यहाँ कंक्लूजन कंपनी को क्या देना है, क्या देना है, तो देखो कंक्लूजन क्या होगा, the company should go for the leasing option as the present value is lower than the buying option. Simple. Sir सभी क्वेश्चन में यही करना है क्या? यस, कोई भी क्वेश्चन हो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे sir, leasing option find out करेंगे। ठीक है, Leasing ऑप्शन इस तरीके से फाइंड आउट करना है। फिर क्या करेंगे, अगर वो लोन पे जाना है तो लोन से हम लोग क्या करेंगे सर, इंटरेस्ट एंड इंस्टॉलमेंट का स्टेटमेंट बनाएंगे। ठीक है, सेम स्टेटमेंट। उसके बाद हम लोग ये statement of present value of cash outflow लेंगे। कोई भी क्वेश्चन हो Leasing And Hire purchase का हम लोग को यही फॉर्मेट में सॉल्व करना है। Is that clear? यहाँ आंसर में थोड़ा सा डिफर इसलिए हो रहा है because ये जो पीवी फैक्टर है मैंने पॉइंट में थ्री डिजिट लिया है और एक्यूरेट लिया है, उन्होंने सिर्फ दो डिजिट लिया है। ठीक है, इसलिए यहाँ थोड़ा सा आंसर में फर्क आएगा। ओके, तो सर कोई भी क्वेश्चन हो इसी तरीके से सॉल्व करना है। अगर आपको Leasing And Hire purchase से रिलेटेड और वीडियो चाहिए तो आप मुझे कमेंट कीजिए, और अगर ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, और याद रहे फ्रेंड्स सब्सक्राइब करना भूलना मत। Thank you so much for watching this video.